कि असलाम लेकुम विएर्स उम्मीदात सब खेड़ेत होंगे अगर इस प्रोजेक्ट का हम अबर्व्यू करने जा रहे हैं यह ट्वालेट क्लीनिंग से रिलेटिड प्रोड़क्ट है मेड इन उक कि यह प्रोड़कर आति है लूग ब्लू इसका नाम है इसके प्रेंड का नाम भी अदर आधा तो इस प्रोड़क का नाम दूसरा एक टीलग डूप घ्रीन है इस प्रोडेक्ट का जो पहले मैं आपके साथ शेयर कर चुका है लू ग्रीन का यह इन क्रिस्टेन ब्लॉक्स भी नहीं कहते हैं क्लीन फॉर्म्स रिफ्रेशन और तक्रिबन 38 ग्राम का एक ब्लॉक होता है चाल ब्लॉक की पैकिंग है कि मैं डिफेंट जो कॉंबिनेशन आते हैं एक ब्लॉक की पैकिंग भी आती है दो की भी आती है चार की भी आती है अच्छे इसमें अगर मैं आपको थोड़ा सा पढ़के बताऊं कलर्स वाटर ग्रीन यह थोड़ा सा हलका सा ग्रीन कलर का वाटर करेगा यह इसे आप जो लाइम स्केल से भी आपके जो टॉलेट यह उस पर बचाता है और मार्क वगरा को पुराने और काफी मदब वह गहरे लगे मैं तो यह बुसको क्लीन करें गाए क्योंकि यह सिर्फ पाने के साथ उसे एक आंगोईंग प्रोसीस है जो दाग नहीं लगने देता अगर यह कहे कि पुराने दाग लगे में बहुत गंदा ट्वालेट है वह इसको बस पांटेंकी के अंदर डाल दें तो वह साफ कर देगा ऐसा बिल्कुल नहीं होगा यह ओन्ग प्रोसीस है क्लीनिंग का और हल्किसी यह फ्रेग्नेंस आपके वाश्रूम में जो बैड ओर्डर होती है दूसरा आपके तौलेट को क्लीन करता है एंक रस्टैन ब्लॉक सब्सक्ते हैं लास्स वीडियो में मैंने आपको लूब ब्रीन का आपको दिखाया था और دेख रहते हैं कि यह प्रिंटिंग मिस्टेक है यह ऊपर से कटिंग होई शीट जो पर से कट गया यह उपर से ब्लू दिखा रहा हूं यह मैंने वैसे दो वीडियो में दो ना रख लिए थे लेकिन लास्ट वीडियो में मैंने आपको लूग जीन का एक मुकमल डेमो दिया था कलर्स बॉटर गिये है लाइट इसमें लाइट ब्लू सा हलका साथ आप जो टॉलेट का वाटर जो आप यह कमोट में या दूसरे फ्लश में भी आप करते हैं तो यह पानी का हलका साथ जो कलर है यह लाइट ब्लू सा हो जाएगा सेमी सी तरह इंक्रिस्टेंड ब्लॉक्स क्लीन फॉर्म और रिफ्रेश्टिट ग्रांस का यह भी प्रक्सिमेट एक ब्लॉक है और चार ब्लॉक सी प करें तो होता है इवन वाल मॉंट्रीट भी आपका वाटर टैंक है वह भी आप उसका डखर इनकोल कर आप उसमें डाल सकते हैं और दूसरा अगिरा जो यह घ्यूल एंट होते हैं और ने जल्दी दॉल्व हो जागा क्योंकर दाउल नहीं पानी ब्लॉक्त होता है तो यह ज और दूसरा इसके यूजिच प्रूर लिए इस चीज पेंट पर टेंट अगए आप कितना वह रहाँ पाने वहां से बार-बार उजगता है तोलेट आप कितना उसे फ्लश करते हैं क्योंकि जितनी बार फ्लश होगा जितनी बार वह पानी उसमें से गुजड़ेगा उतनी दफ़ा यह डिजॉल्व होता जाएगा अगर एक जो ट्वाइलेट है वह आप सो दफाव फ्लश करें और एक जो दस दफाव फ्लश करें तो यह दोनों में सेम कंजिम होगा ऐसा नहीं है जितने आपके यूज़ेज है उससे साथ से यह डिजॉल्व होगा अपको मैं इस पर दिखा सकूं यह पास करके मैं आपको द तोयलेट थोरली इंक्लूडिंग अंडर दारीम जहां से वह पानी आता है तोयलेट का उन हिस्सों पर अक्सर ब्रश वह गयरा नहीं जाता वहां से भी यह क्लीन कर देता है कि इस पर इस पर देखें से इंचन आइ डिमोव अ ब्लॉक प्रॉं दा पैक नो नेट टू रिमूव दा पिली आपर यह इसके अंदल यह मुकमल शॉपर वाला डेपर नहीं है कि इसके अंदर पानी ना जा सके यह जो है इसके पानी जा सकते हैं यह सबनाया गया है लगा- यह वाली जो शेप है यह वह उपदार है कि यहां से पानी आपका इनलेट है आपने इस तरफ यह डालना है तो यह डिजॉल्ब होता जाएगा कफी अच्छी प्रोड़क्ट है यह तो आप इसे अगर और चाहते हैं इंका लिंक जो इसे में में मेंशन कर दूंगा है आप इसे वहाँ से ओड़र कर सकते हैं और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कांड़ी चैनल सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और वीडियो शेयर कीजिए बहुत शुक्रिया अलाफेश